Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं Upsssc PET के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूँ। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इन प्रश्नों को पढ़कर आप जरूर परीक्षा में एग्जाम देने जाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, जल्दी जल्दी इन प्रश्नों को देख लेते हैं। ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। लोगों को लगता है कि हमें याद है, लेकिन वो गलतियां कर बैठते हैं। तो आप लोगों की गलती ना हो, इसलिए मैं इन प्रश्नों को लेकर आया हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन विजातीय है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, तो इसका राइट आंसर होगा सी, नाइट्रोजन जो है ये विजातीय है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में धातु है, कौन सा धातु है? नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कॉपर है, सल्फर है। तो राइट आंसर होगा सी, कॉपर। नेक्स्ट प्रश्न है कि आधात बद्धता गुण है, किसका गुण है? गैस का है या धातु का है, मिश्रण का है या धातु का है? तो यहाँ राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, धातु का है। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें विद्युत और ऊष्मा का सुचालक है। देखिए दो तरीके के होते हैं, सुचालक होता है, कुचालक होता है। जिसमें विद्युत और ऊष्मा का प्रवाह हो सके उसे सुचालक कहते हैं, जिसमें प्रवाह नहीं होता है उसे कुचालक कहते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा प्रश्न नंबर चार का बी, धातु ही जो है सुचालक होगा, धातु और गैस सुचालक नहीं होगा। प्रश्न नंबर पाँच है कि निम्नलिखित में किस धातु को केरोसिन में डुबाकर रखते हैं? ऑप्शन ए है मैग्नीशियम, बी है सोडियम, सी है मरकरी, डी है टंगस्टन। तो आंसर नंबर होगा बी, सोडियम को जो है केरोसिन में डुबाकर रखते हैं। प्रश्न नंबर छः है कि बॉक्साइट निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है? तो ऑप्शन ए है मैग्नीशियम, बी है सोडियम, सी है एल्युमिनियम, डी है बोरियम। तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी है एल्युमिनियम का। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस धातु पर वायु का प्रवाह प्रभाव नहीं पड़ता? निम्नलिखित में से किस धातु का वायु का प्रभाव नहीं पड़ता? ऑप्शन ए है गोल्ड, बी है सोडियम, सी है लोहा, डी है तांबा। तो प्रश्न नंबर सात का जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर है ए, गोल्ड पर नहीं पड़ता, क्योंकि लोहा सोडियम तांबा पर पड़ता है। जैसे लोहे में जंग लग जाना, ये वायु प्रभाव, वायु का ही प्रभाव होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि लोहे का परमाणु संख्या है कितना होता है? ऑप्शन ए है तेईस, बी है छब्बीस, सी है पच्चीस, डी है चौबीस। तो प्रश्न नंबर आठ का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर है बी, यानी छब्बीस।
नेक्स्ट प्रश्न है कि विद्युत अपघटन में इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है, एनोड पर या कैथोड पर या दोनों पर, इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर नौ का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एनोड पर। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन अधिक अभिक्रियाशील है? ऑप्शन ए है सी यू, बी है एच जी, सी है ए जी, डी है ए यू. तो प्रश्न नंबर दस का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर है सी you. Next प्रश्न है, लोहे, लोहा से जिंक लेपित करने की क्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? संक्षारण, बी है गैल्वनीकरण, सी है पानी चढ़ाना, डी है वैद्युत अपघटन। तो प्रश्न नंबर ग्यारह का राइट आंसर होगा बी, गैल्वनीकरण। नेक्स्ट प्रश्न है कि जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनाता है? प्रश्न नंबर बारह का राइट आंसर कौन सा होगा? तो यहाँ होगा option number D, N A two Z N O two plus H two. Right answer होगा डी। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन आयनिक यौगिक है? प्रश्न नंबर तेरह राइट आंसर कौन सा होगा इसका? ऑप्शन नंबर सी है के सी आई, ये आयनिक यौगिक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि ब्रोमीन अधातु की अवस्था है, ठोस की है या गैस, द्रव या इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर चौदह का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर है सी, द्रव का। नेक्स्ट प्रश्न है कि सक्रियता श्रेणी में सबसे क्रियाशील धातु है A U, N A, H G, C U. तो प्रश्न नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है बी, एन ए। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसे चाक से काटा जा सकता है? लिथियम को, कैल्शियम को, कॉपर को, आयरन को। तो प्रश्न नंबर सोलह का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर है ए, लिथियम को। प्रश्न नंबर सत्रह है कि निम्नांकित में कौन उपधातु है? F E, C U, N I, S B. तो प्रश्न नंबर सत्रह का राइट आंसर है बी, सी यू.
नेक्स्ट प्रश्न है, लोहे को संक्षारित होने से बचाने के लिए उसकी सतह पर किसका लेप चढ़ाना लाभकारी है? प्रश्न नंबर 18 का राइट आंसर क्या होगा? तो इसका जो लाभकारी है वो है यशद लेपन। ऑप्शन नंबर डी जो है राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा लवण समुद्री जल में पाया जाता है? तो प्रश्न नंबर 19 का राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर है D, N A C L, sodium chloride. प्रश्न नंबर 20 है कि निम्नलिखित में किस धातु का विस्थापन उसके लवण के विलयन में लोहा द्वारा होता है? प्रश्न नंबर 20 का राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर इसका सही है सी नंबर, तांबा। प्रश्न नंबर 21 है कि धातुएं अम्ल के साथ अभिक्रिया कर बनाती हैं, क्या बनाती हैं? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। प्रश्न नंबर 21 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, लवण प्लस हाइड्रोजन। नेक्स्ट प्रश्न है 22 नंबर की सोडियम पर कौन सा आयन पाया जाता है? धन आयन, ऋण आयन, उदासीन, इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर 22 का राइट आंसर होगा ए नंबर, धन आयन। नेक्स्ट प्रश्न है कि शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? इसको तो सब लोग जानते होंगे। तो प्रश्न नंबर 23 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 24 कैरेट का। नेक्स्ट प्रश्न है कि कार्बोनेट अयस्क को सीमित वायु में अधिक ताप पर गर्म करने से यह ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, इस प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं? भर्जन, निस्तापन, निष्कर्षण, इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर 24 का राइट आंसर बन रहा है ऑप्शन नंबर बी, निष्पातन। नेक्स्ट प्रश्न है कि अधातुएं परमाणुओं पर कौन सा आवेश होता है? ये होगा धन आवेश, ऋण आवेश, कोई आवेश नहीं, इनमें से सभी। तो प्रश्न नंबर 25 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ऋण आयन और ऋण आवेश। नेक्स्ट प्रश्न है कि अधातुओं के ऑक्साइड की प्रकृति होती है अम्लीय, भास्मिक, उदासीन, सभी। तो प्रश्न नंबर 26 का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर है ए, अम्लीय। नेक्स्ट प्रश्न है इनमें से कौन अवकारक अधातु है? तो प्रश्न नंबर 27 का राइट आंसर क्या होगा? Option A, carbon.
नेक्स्ट है कि सोडियम का परमाणु एक इलेक्ट्रॉन परिवर्तित हो जाता है, प्राप्त करके या त्याग करके या ए और बी दोनों या सभी। तो प्रश्न नंबर 28 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, त्याग करके। नेक्स्ट प्रश्न है कि जिन तत्वों के परमाणु आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग करके धन आयन में बदल जाने की प्रवृत्ति रखते हैं वे तत्व कहलाते हैं। ऑप्शन ए है विद्युत धनात्मक तत्व, विद्युत ऋणात्मक तत्व, सी है उदासीन या डी है इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर उनतीस का राइट आंसर है ऑप्शन ए, विद्युत धनात्मक तत्व कहलाते हैं। और नेक्स्ट प्रश्न है कि सोडियम क्लोराइड में Na एवं Cl के मध्यम कौन सा रासायनिक बंधन विद्यमान है? तो प्रश्न नंबर तीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, वैद्युत संयोजक बंधन जो है विद्यमान है। तो ये रहे आपके टॉप थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट परीक्षा उपयोगी प्रश्न। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।